कमजोर और डमी कैंडिडेट उतारने की वजह से BJP के लिए तीसरी बार सत्ता में आने की गुंजाइश हुई कम। गन्नौर में पैराशूट उम्मीदवार उतारकर BJP ने मारी अपने पैरों पर कुल्हाड़ी। नहीं जम रहा देवेंद्र कौशिक का चुनाव प्रचार। ताजा मिली रिपोर्ट के अनुसार फिलहाल तीसरे नंबर पर खड़े हैं देवेंद्र कौशिक। चेहरे के हाव भाव बता रहे हैं कि जैसे उन्हें किसी चक्रव्यूह में धकेल दिया हो। गन्नौर क्यों बोल रहा है दिल से देवेंद्र काद्यान? नमस्कार, मैं हूं हनी शर्मा और आप देख रहे हैं द लोकल न्यूज़ पर हमारी खास पेशकश पॉलिटिकल रिपोर्ट। पॉलिटिकल रिपोर्ट में हम बात करेंगे गन्नौर विधानसभा की, जो आज जीटी रोड बेल्ट की सबसे हॉट सीट बनी हुई है, यानी जिस पर सबकी निगाहें टिकी हुई हैं। गन्नौर सीट के ताज़ा माहौल के बारे में आपको बताएं, उससे पहले दर्शकों से अपील है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करते रहें। हाँ, तो बात ऐसी है कि ये तो साफ तौर पर जग जाहिर हो ही चुका है कि BJP द्वारा इस बार मेरिट के आधार पर काफ़ी सीटों में प्रत्याशी नहीं उतारे गए हैं, बल्कि जिताऊ उम्मीदवारों की बजाय कई जगह पर कमज़ोर और महाडम्मी कैंडिडेट उतारे गए हैं, जिसके चलते BJP के लिए तीसरी बार सत्ता में बरकरार रहने की गुंजाइश कम हो गई है, बल्कि और तो और चुनौतियां भी बढ़ गई हैं। दरअसल BJP ने जिन सीटों पर टिकटों को बांटने में सबसे बड़ी गलती की है, उनमें sonipat जिले की भी एक सीट शामिल है, जिसके बारे में आप सब जानते हैं। हाँ, वही गन्नौर विधानसभा सीट जो आजकल चर्चा का विषय बनी हुई है। ये सबको पता है कि गन्नौर सीट के ऊपर देवेंद्र काद्यान ने पिछले 10 साल में सबसे ज़्यादा मेहनत की है और पिछले 8 साल से वो BJP में रहकर लगातार पार्टी की मजबूती के लिए पसीना बहाते आए हैं। और जहां इस बार उन्हें टिकट मिलने की पूरी उम्मीद थी, लेकिन पैराशूट के जरिए ऊपर से अचानक ही पूर्व सांसद रमेश कौशिक के भाई देवेंद्र कौशिक चुनावी दंगल में BJP की टिकट के साथ उतर गए और मजबूरी में देवेंद्र काद्यान को एकदम आज़ाद प्रत्याशी के तौर पर चुनाव लड़ने का फैसला लेना पड़ा, जिसकी वजह से जनता में BJP के प्रति बहुत आक्रोश देखने को मिल रहा है। आप सभी जानते हैं देवेंद्र कौशिक पूर्व सांसद रमेश कौशिक के भाई हैं, गन्नौर और sonipat के एक जाने माने चेहरे भी हैं। लेकिन दिक्कत इस बात की है कि वो पॉलिटिक्स में नए हैं। दिक्कत इस बात की है कि उनका ग्राउंड पर कोई नाम नहीं है। दिक्कत इस बात की भी है कि उनका कोई पर्सनल जनाधार नहीं है। दिक्कत इस बात की भी है कि उनका अपना कोई भी रसूख नहीं है। आप ये भी देखिए कि रमेश कौशिक की जगह खुद को बड़ा नेता बनाने का ख्वाब देख रहे देवेंद्र कौशिक के लिए एक चक्रव्यूह अब गन्नौर में तैयार हो चुका है, क्योंकि गन्नौर में चुनाव प्रचार में अगर क्योंकि गन्नौर में चुनाव प्रचार में अगर आप देवेंद्र कौशिक की वीडियो को ध्यान से देखोगे, वहीं फोटो को अगर आप देखोगे तो आपको साफ तौर पर जाहिर हो जाएगा एहसास हो जाएगा कि देवेंद्र कौशिक आज की तारीख में कहां पर खड़े हैं। देवेंद्र कौशिक की आज की चुनावी हालात को सुनने के लिए आप हमारी आज की इस पॉलिटिकल रिपोर्ट को जरूर देखिए। देवेंद्र कौशिक बड़ी सिफारिश के जरिए टिकट हासिल करके गन्नौर में आ गए हैं। गन्नौर में उनका चार दिन का चुनाव प्रचार बता रहा है कि उनकी बात बन नहीं रही है, उनको पब्लिक का रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है और उनके लिए रास्ता बेहद खराब नजर आ रहा है। जी हां, आप इस पर शायद यकीन नहीं करेंगे, लेकिन यकीन तो करना पड़ेगा और यकीन करने के लिए आप इन फोटोज़ को ज़रा ध्यान से देखिए। ये फ़ोटो हमने अपने आप से नहीं ली है, बल्कि ये फ़ोटो हमने खुद देवेंद्र कौशिक के फेसबुक पेज से ली है, जो उन्होंने खुद फेसबुक पर डाली हुई है। इन फोटो को आप ज़रा ध्यान से देखिए। इन फोटो में आपको भीड़ का अकाल नज़र आएगा। इन फोटो में आपको देवेंद्र कौशिक के चेहरे पर मायूसी नज़र आएगी। इन फोटो में आपको देवेंद्र कौशिक के साथ में लंबा चौड़ा काफिला नज़र नहीं आएगा। यानी देवेंद्र कौशिक के लिए जनसभाओं में भीड़ का सपना अधूरा दिख रहा है, क्योंकि उनको रिस्पॉन्स भी कम मिल रहा है, क्योंकि उनको सुनने के लिए बेहद कम लोग आ रहे हैं। देवेंद्र कौशिक का चुनाव प्रसार लड़खड़ाता हुआ नजर आ रहा है, उनका चुनाव उठता हुआ नजर नहीं आ रहा है और यही वजह है जो देवेंद्र कौशिक के लिए समस्या बन गई है। आप इन फोटो में देवेंद्र कौशिक के चेहरे को गौर से देखेंगे तो आपको एहसास हो जाएगा कि उनकी टेंशन बढ़ रही है, उनकी एंजाइटी उनके चेहरे पर साफ नजर आ रही है, क्योंकि वो जितनी संख्या में लोगों की उम्मीद कर रहे थे उतनी संख्या में लोग उनके लिए घरों से बाहर नहीं निकल रहे हैं, उनकी जनसभाओं में भी नहीं आ रहे हैं। सबसे बड़ी बात तो ये है कि देवेंद्र कौशिक को जुगाड़ करके बाहर के लोगों को बुलाना पड़ रहा है और देवेंद्र कौशिक को बाहर के लोगों के जरिए छोटी-छोटी जनसभाओं को भी काम चलाऊ बनाना पड़ता है। देवेंद्र कौशिक को ना तो BJP के स्थानीय नेताओं का सहयोग मिल रहा है और ना ही उन्हें जनता का रिस्पॉन्स मिल रहा है और यही वजह है कि BJP को ये फैसला भी भारी पड़ता नजर आ रहा है। BJP के नेताओं ने सोचा होगा कि रमेश कौशिक का पुराना नेटवर्क गन्नौर में रहा है, इसलिए वो अपने भाई को विधायक बनाने का काम करवा देंगे, लेकिन आज की तारीख में हालात बदल चुके हैं, क्योंकि रमेश कौशिक के प्रति भी गन्नौर की जनता में वो पहले वाली पॉजिटिविटी नहीं है जिसके बलबूते पर रमेश कौशिक अपने भाई को एमएलए बनाने का श्रेय ले पाते। लेकिन देवेंद्र कौशिक के लिए पिछले चार दिन के चुनाव प्रचार के हालात बता रहे हैं कि उनका प्रचार डगमगाया हुआ है। रिस्पॉन्स को लेकर वो बेहद खराब हालात से गुजर रहे हैं। आपने देखा होगा देवेंद्र कौशिक के 90% कार्यक्रमों में 12 से 15 लोग ही होते हैं।
जहां पर लोगों की संख्या डेढ़ सौ से 200 होनी चाहिए, वहां पर देवेंद्र कौशिक के कार्यक्रमों में बेहद कम संख्या में लोग नजर आते हैं। वहीं इनकी तुलना में अगर आप आजाद प्रत्याशी देवेंद्र काद्यान के जनसभा कार्यक्रमों को देखोगे तो आपको एहसास हो जाएगा कि वहां पर जनता का कितना बड़ा बम्पर जन समर्थन देवेंद्र काद्यान को मिल रहा है। आप एक बार देवेंद्र काद्यान को मिल रहे रिस्पॉन्स की झलक को भी जरूर देख लीजिए।
और हमारे पिता तुल्य बुजुर्गों की सभी सम्मानितों की तरफ से बड़ी माला के साथ अपने बेटे अपने भाई का मान सम्मान किया गया। हम सभी का दिल की गहराई से हार्दिक स्वागत अभिनंदन करते हैं। आपने आज असली ताकत देने का काम किया अपने बेटे आपके भाई को। यही ताकत, यही ऊर्जा आपका नाम ऊंचा करने में, इस बजाना का नाम ऊंचा करने में ये ताकत लगाएगा आपका बेटा आपका भाई। पे आए हैं उनसे भी मैं निवेदन करता हूं आप भी नीचे आ जाओ। हमारे पिता तुल्य बुजुर्ग आए हैं, बैठे हैं मंच पे, गांव की सरदारी सारी की सारी मंच पे बैठी है, तो आप नीचे आ जाओ, इनको भी परेशानी आएगी। ये गांव के पिता तुल्य बुजुर्ग हमारे।
धर्मपाल सन ऑफ तालेराम हमारे बीच में है। प्रेम सन ऑफ लक्ष्मण, श्रीराम सन ऑफ टेकचंद।
आपने देख लिया होगा कि देवेंद्र काद्यान और देवेंद्र कौशिक के जनसंपर्क अभियान में जमीन आसमान का अंतर है। देवेंद्र काद्यान को हर जगह जनता का बम्पर समर्थन और आशीर्वाद मिल रहा है, तो वहीं पर देवेंद्र कौशिक के लिए चंद लोगों की भीड़ भी आगे खड़ी नहीं मिलती। यानी ये फैसला पूरे तौर पर नब्बे और सौ का है। जहां देवेंद्र काद्यान के कार्यक्रमों में तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ और हजार आदमी नजर आते हैं, तो वहीं देवेंद्र कौशिक की जनसभाओं में आठ, दस, पंद्रह या बीस लोग ही नजर आते हैं। नब्बे प्रतिशत कार्यक्रमों में उनके लोगों की संख्या पचास से कम ही होती है और यही वजह है कि देवेंद्र कौशिक का चुनाव डगमगाया हुआ है। आप देवेंद्र कौशिक को प्रत्याशी चुनना BJP के लिए गलत फैसला साबित हो रहा है, क्योंकि देवेंद्र कौशिक उस हिसाब से BJP के लिए जिताऊ प्रत्याशी नहीं है जिस आधार पर देवेंद्र काद्यान ने दस साल से मेहनत की थी। पैसे के मामले में बेशक से देवेंद्र कौशिक आजाद उम्मीदवार देवेंद्र काद्यान से आगे हो सकते हैं, लेकिन ये सच्चाई है कि ग्राउंड पर मेहनत और ग्राउंड पर लोगों का रिस्पॉन्स और ग्राउंड पर वोट बैंक आज की तारीख में देवेंद्र काद्यान का देवेंद्र कौशिक से कहीं ज़्यादा है। और यही वजह है कि देवेंद्र काद्यान आज आजाद प्रत्याशी के तौर पर भी देवेंद्र कौशिक पर भारी पड़ते हुए नजर आ रहे हैं। और आपने खुद देख लिया होगा कि देवेंद्र कौशिक के चुनाव प्रचार में वो रंगत नहीं है लोगों की वो भीड़ नहीं है, लंबे काफिले नहीं हैं और यही वजह है देवेंद्र कौशिक का चुनाव बैठता हुआ नजर आ रहा है। खैर, गन्नौर के चुनाव के बारे में आपकी क्या राय है ये कमेंट में लिखकर जरूर बताइए। गन्नौर के इस महासंग्राम में देवेंद्र कौशिक को कितनी वोट हासिल होंगे ये भी कमेंट करके जरूर बताइए। गन्नौर के इस महासंग्राम में देवेंद्र काद्यान कितनी वोटों से चुनाव जीतेंगे और उन्हें आपके हिसाब से कितने वोट मिलेंगे ये भी कमेंट करके जरूर बताइए। गन्नौर विधानसभा सीट से चुनावी भविष्य को जानने के लिए आप हमारे फेसबुक चैनल को फॉलो कीजिए और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और हाँ, हमारी पॉलिटिकल रिपोर्ट आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। शुक्रिया।